नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आलोक स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूटूब चैनल आलोक स्वाग पर दोस्तों यहाँ पर मैं अपने ऑनलाइन मंगाए गए प्लांड्स की अभी रिपोर्टिंग कर रहा हूँ यहां डेफन बाकिया को मैंने रिपोर्ट कर लिया है और उधर ट्राइंगुलर फाइकस जो है उसकी कुछ पत्तियां गिर गई थी कुछ क्या सारी गिर गई थी लेकिन दो-तिन दिन रखने के बाद अब उसमें काफी सारी पत्तियां जो है वो आ चुकी है आपको दिख रहा होगा कई सारी पत्तियां जो है अब इनके अंदर आ चुकी है तो उसको मैंने रिपोर्ट कर लिया है और यहां इसको रिपोर्ट किया है और अभी मैंने जो है अपने एगलो निमा को जो है रिपोर्ट नहीं किया है हो सकता है मैं उनको कल तक रिपोट करूँ बाकि जो है यहाँ पर अलपीनिया को मैंने रिपोटिंग के लिए रखा हुआ है आप लोगों को लग रहा होगा मैंने इसको पाने में भिगो कर क्यों रखा है क्योंकि ये इसकी जो सॉयल थी उपर तो इसमें पूरा जो है जो रूट बॉल बनाई गई थी इसकी चुकि आनलाइन जब सिपिंग होती है तो उसमें कई-कई दिन लग जाते हैं और आपका जो कोको पीट होता है वो मौश्यर को बहुत अच्छे से होल्ड करके रखता है तो कोको पीट की बॉल बनाकर उस तरीके से सिकुड जाती है तो यह पीलापन उस वजह से कहीं कहीं पर है बाकी यह कुछ दिनों में अपने आपको पूरी तरीके से ठीक कर लेंगे इनके अंदर बैरियेशन भी आना सुरू हो गया है जब मैंने इनको ओपन किया था तो बैरियेशन कम थे वाइट कलर का यह यहां पर मैंने जो इसको पानी के अंदर इस वज़ा से डाला था क्योंकि रूट बॉल को ओपन करने के बाद यहां पर चिकनी मिट्टी जो है वो लगी हुए मुझे दिखी चिकनी मिट्टी बिल्कुल साबुन के जैसे चिकनी एकदम होती है यहां पर आपको देखने में यह चीज महसूस भी होगी कि यह मिट्टी जो होती है वो इस तरीके से रूट्स में लग जाती है देखें मेरा हाथ जो है वो बिल्कुल ऐसे करके जो है चिपक सरा है बिल्कुल गम जैसे तो रूट्स में अगर यह लगी रह जाएंगी तो यह रूट्स को बाउन करके पहले अभी मैं लगभग आधा गंटा हो गया मैंने रूट बॉल को ओपन करके इसको इस तरीके से भिगो कर रख दिया था जब भी आप जो है क्लेश वैल की अंदर आपको प्लांट मिले नरसरी जाएए तो मिट्टी को जरूर चेक कीजिए और घर पर लाइए तो भी मिट् या क्लेश वैल के अंदर लगा हो तो आप इस तरीके से इसको धो कर अच्छे से हटा जरूर लीजिए अभी चुकी बारिस का मौसम चल रहा है तो सौक में जाने के प्लांट के चांसे कमी होंगे तो इस टाइम पर अगर आप इस मिट्टी को हटाएंगे तो प्लांट आप आप खराब नहीं होगा बाकी जब गर्मिया बहुत जादा तेज हो या फिर जो है सर्दियों के अंदर तो वहां पर थोड़ी सी सावधानी बरतनी की जरूरत है आप पार्शेली मिट्टी को मतलब इतना ही हटा कर जो है वो छोड़ सकते हैं वहां पर यह अपने आपको ठ पता चल जाएगा कि अध्रक के पौधों की पत्तियां भी जो है बिलकुल इससे मिलती जुलती हैं बस थोड़ी छोटी छोटी होती है चुकि ये प्लांट जिंजर फैमली को विलांग करता है इस वज़ा से जो है इसका जो ग्रो करने का मेथट है वो बल्ब से ग्रो किया जाता है या फिर जो है आप इनको सेपरेशन से ग्रो कर सकते हैं यहाँ पर आपको इसके बल्ब्स जो है वो नजर आ रहे होंगे छोट में जब अपने इस पौधे को रिपॉर्ट कर लूगा और अच्छे से जब यह चल जाएगा तब मैं साइट से निकाल कर जो है इससे नया प्लांट बना लूगा तो अलपीनिया के नाम के साथ साथ इसको सेल जिंजर के नाम से इस वजह से जानते हैं क्योंकि यह जिंजर फै से पत्ते आपको अभी यह दिख रहे हैं ब्राउन ब्राउन इनकी टिप्स दिख रही हैं यह तो ऑन लाइन जब पैक होकर आये थे उस वजह से पत्ते खराब हुए हैं इसी तरीके की प्रॉब्लम आपको बर्निंग की प्रॉब्लम जो है दिखेगी इनके अंदर जब अगर आपकी इस प्लांड की स्वाइल रिक्वार्मेंट की करी जाए तो इसको बेल्डेन के साथ साथ ऐसी मिट्टी पसंद होती है जिसके अंदर मौश्यर होल्ड होके रहें यहाँ पर मैंने एक हिस्सा गाडेन स्वाइल ली है एक हिस्सा कंपोस्ट लिया हुआ है यह ल अगर फंगिशाइड हो तो अच्छा है नीमखली हो तो और भी अच्छा है नीमखली का बेस्तमाल आप जो है इसके अंदर कर सकते हैं तो इस तरीके से जो है आपको इसके लिए मिट्टी बनानी है जिसके अंदर एक्षा वाटर होल्ड भी ना करें साथी साथ मौश्यर ज दीजिए उसी से यह अच्छा चलेगा एक बार आप फरवरी में इसको फर्टिलाइजर दे दीजिए और दूसरी बार जो है अगस्त में इन दो टाइम्स पर ही फर्टिलाइजर देना है बाकी आप जो है फोलिय जिस्प्रे कर सकते हैं अपने शीवीट का और कमपोश्टी का और साथ ही साथ जो है आप कीचन वेष्ट वागैरा से जो लिकुद फर्टिलाइजर तयार करते हैं जी वेकली जो आप लिकृट करते हैं अपने प्लांट के लिए उसको थोड़ा ज्यादा डायलोट करके जैसे दो गउना पानी के अंदर आप मिक्स करकर डायलोट करते आपका प्लान्ट के अंदर create करेंगा और दोस्तों यहां पर कर लिया है और mix करने के बाद नहीं नहीं को भथ को नहीं लिया तोड़ी बहुत बची है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली इसको रिपोर्ट करने के लिए मैं इन यह प्लास्टिक का पॉट लिया है धेज सारे डेनेज होल इसके अंदर देखिये बने हुए हैं अगर आप चाहें तो 12 इंच का पॉट भी दे सकते हैं लेकिन इससे मिट्टी ना निकले और हमारा जो यह प्लांट है यह एक्स्ट्रा वाटरिंग की वज़ा से जो है ओबर मौश्च जो रुख जाता है प्लांटर के अंदर उसकी वज़ा से खराब ना हो चलिए इसको ठीकरियों से ढखते हैं और मिट्टी डाल कर प्लांट को लगा लेते हैं तो दोस्तों यहां अपने प्लांट को जो है मैंने रिपॉर्ट कर लिया है अच्छे से वाटरिंग करेंगे इसके अंदर और उसके बाद जो है इसको हम एक हफते के लिए ब्राइट सेड़ में ही रखेंगे कंप्लीटली तो इस तरीके से अलपीनिया के प्लांट को लगा कर उसकी केर करी जा सकती है कैसी लगी मेरी यह वीडियो कमेंट करके जरूर बताईएगा ऐसी किसी नए वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्श वीडियो में तब तक किरे बाबाए एंड ठेक केर